हाउ डू सेट डेटा यूजर सेटिंग इन एनी रियल्मी सीरीज नमस्कार दोस्तों आगर आप सभी का तिकराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है कैसे अपने डिवाइस पर डेटा यूजर सेटिंग कर सकते है तो अगर दोस्तों आपको बताने है कि सेटिंग कहा पर है और क्या क्या सेटिंग आपको मिलेगा डेटा यूजर के अंदर पर तो इस वीडियो को दोस्तों आप पूरा जरूर देखें मैं आपको फूली एक्स्प्लेशन के साथ यहाँ पर बताने वाला हो कि डेटा पर आप हमें ट्विटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शूरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको करना किया है अगर आपको यहाँ पर डेटा यूजर सेटिंग करना है तो जाए मोबाइल के सेटिंग पर एंड र उसमें कौन सा ज्यादा कितना यहाँ पर यूजर ले रहा है ठीक है अभी दोस्तों यहाँ पर आप देखिए कि अभी ठीक है यहाँ पर सबसे ज्यादा यूजर जो है गूगल राइव तो वह ले चुका है ओल्रेड़ी 26.84 GB Facebook ले चुका है 1.88 GB YouTube ले चुका है 1.87 GB Instagram ले च 4.94 MB वूट है 363 MB एंड वाटसेब 328 इस्पटिफाइ 264 एंड आप देख सकते हैं यहाँ पर ठीक है तो इस तरीका का यूजर जो है आप यहाँ पर देख सकते हैं सबसे हाई और सबसे ज्यादा गूगल ड्राइव ठीक है तो उसके बाद अगर आप नीचे की तरफ देख есп dont pat on his यहाँ है तो देखने को सकते हैं गाएवरी मांड यहाँ पर बता रहा हैं तो हमेशा दोस्तों मेरा जो डेटा ली मेकर अबर करके करें उसके बाद डेटा ली मेंट सब्सेमाद सेर्ग करना चाहते इतना आप सकते MB के साथ भी कर सकते हैं GB के साथ भी कर सकते हैं ठीक है, कुछ इस प्रकार से तो बस यहाँ पर जाके आप सेफ कर दीज़े और आपका डेटा लिमिट सेफ हो जाएगा, यह है दोस्तों मानली के लिए उपर में नीचे में हैं आपको उपर में है daily का और नीचे में है manly का ठीक है daily उपर में आप set कर सकते हैं और manly set करना है तो आपको नीचे में option मिल जाएगा तो यह है आपका data limit setting अभी wifi का data uses भी आप चेक कर सकते हैं आपर ठीक है कि wifi के साथ कितना data आपका use हो रहा है उसके बार आपको यहाँ पर मिलेगा network permissions पर है तो जाके यहाँ पर नेटरोग परमिशन चेक कर सकते कि कौन कौन सा application पर पर मिशन इनैबल है कौन कौन सा एप्लिकीशन परनेटरोग पर मिशन इनैबल नहीं है तो आप यहाँ पर जाकर वह manage भी कर सकते हैं ठीक है कि कुई application का मुझे बं कर देना है network permission आप वहाँ स कर सकते हैं उसके बार आपको मिलेगा data saving mode जहाँ पर जाके आप data saving mode enable करके use कर सकते हैं एप यह पर यह बता रहा है तो यह है आपका data saving mode and आपको मिलेगा dual channel acceleration setting network speed will be intelligently increase when wi-fi and mobile data are used simultaneously तो यह setting दोस्तों आपको यह आप देखने को मिल जाएगा तो आप जाके आपन इनेबल करें apps that support network acceleration तो दोस्तों यह network acceleration का future है जिसको आप यहाँ पर use कर सकते हैं तो यह है दोस्तों आपका data user setting जहाँ पर आप data manage कर सकते हैं आज की इस वीडियो पर दोस्तों इतने हमिद करते हैं आपको वीडियो पसने होगा तेंक्स पर राचिंग झाल सकते हैं आपके बाचिंग